जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। hanuman chalisa पढ़ने से पूर्व इन बातों का विशेष ख्याल रखना चाहिए जो बहुत कम लोगों को पता है। आप कई बार ऐसा सोचते होंगे कि हम नियमित रूप से hanuman chalisa का पाठ करते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी उसका वो रिजल्ट या वो परिणाम हमें नहीं मिल रहा जो हम चाहते थे। और ऐसा सोचते सोचते नेगेटिविटी हमें घेर लेती है, क्योंकि हमें उनका सही रूप से अनुसरण नहीं आता है। पर उसका परिणाम क्यों नहीं मिल पा रहा है, क्या ये आपने कभी सोचा है? तो चलिए आज मैं आपको इसका राज खोल देता हूं। hanuman chalisa पढ़ने का विशेष रूप से ध्यान रखें, जिससे आपको उसका पूरा बेनिफिट या रिजल्ट मिल सके। hanuman chalisa का पाठ हमेशा स्नान आदि संपन्न करके शुद्ध व सात्विक रूप से लाल रंग का आसन बिछाकर ही करना चाहिए। अच्छे परिणाम प्राप्ति के लिए आप चालीसा के पाठ करते समय लाल आसन के साथ साथ अगरबत्ती का प्रयोग अवश्य करें और hanuman जी की कोई प्रतिमा, चित्र या दर्शन आपके सामने होना जरूरी है। यह पाठ hanuman jayanti, शनिवार या फिर मंगलवार के दिन से शुरू करना चाहिए। पाठ करते समय hanuman जी के समक्ष प्रसाद स्वरूप कुछ न कुछ अवश्य रखें और पाठ समाप्ति के पश्चात घर के सभी सदस्य उसे ग्रहण अवश्य करें। जैसा कि नाम से स्पष्ट होता है कि चालीसा यानी कि 40 लाइनों का ये पाठ यदि आप लगातार 40 दिन तक पूर्ण श्रद्धा और विधि के अनुसार करते हैं तो मन चाहा वरदान भी प्राप्त आप कर सकते हैं। बढ़ते आगे, hanuman chalisa और सुंदरकांड के पुस्तकों का करें दान इस hanuman jayanti पर, बढ़ेगी इससे आपकी शान। ऐसी मान्यता है कि कलयुग में hanuman जी एक जीवित देवता है जो अपने भक्तों और आराधकों पर कृपा ही कृपा बरसाते रहते हैं। आप भी hanuman chalisa का नित्य पाठ करें और विशेषकर hanuman jayanti के दिन उनकी कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए अपनी सामर्थ्य के अनुसार अगर hanuman chalisa और सुंदरकांड की पुस्तकों का मंदिर और पूजा स्थलों में वितरण करते हैं और उसकी चाह रखते आ रहे तो आपके वितरण करने से समस्याएं दूर होगी, क्योंकि खुद पढ़ने से तो लाभ मिलता है, लेकिन दूसरों को पढ़ाने से विद्यादान जो देते हैं उसका लाभ ही अलग है। इससे आपकी यश कीर्ति चारों ओर जरूर फैलेगी। जानिए कैसे। hanuman जी को अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता कहे जाते हैं। जो नियमित रूप से hanuman chalisa का पाठ करता है उसकी हर इच्छा पूर्ण होती है और उस पर आर्थिक संकट कभी नहीं गहराता है। जब अनजाना भय सताए, अननोन फियर जिसे हम कहते हैं, तो नियमित hanuman chalisa का पाठ करें, जिससे किसी भी तरह का भय नहीं रहता है। क्योंकि आज माताओं को अपने बच्चों का भय है, पत्नियों को पति का भय है और परिवार में सब अलग अलग प्रकार से हम भय से ग्रसित हैं। एक दिन मरेंगे, उसके लिए तिल तिल करके रोज क्या भरना है, इसलिए निर्भय होकर जीवन जीना चाहिए।
भय मुक्त जीवन होने के लिए एकमात्र रास्ता है हनुमान जी की पूजा अर्चना। तंत्र बाधा, प्रेत बाधा व टोने टोटके के निवारण के लिए नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। अगर आपको नींद नहीं आती हो, बेचैनी रहती हो, मानसिक अशांति रहती हो, तो नित्य शाम को हनुमान चालीसा के पाठ से मन में चल रहे उधेड़ बुन और बेचैनी से मुक्ति मिल जाती है। आप सात दिन करके देख लीजिए, आप मान जाएंगे कि हनुमान जी में चमत्कारिक शक्ति है। जो लोग अक्सर बीमार रहते हैं, शरीर में स्फूर्ति की कमी है, तो सबसे बढ़िया बॉडी बिल्डर अगर हमारे भगवानों में या देवी देवताओं में कोई है तो सिर्फ हनुमान जी है। तो आप लोग जो बॉडी बनाना चाहते हैं, अच्छी पर्सनैलिटी बनाना चाहते हैं, निरोगी रहना चाहते हैं, ताकत पाना चाहते हैं, या काफ़ी इलाज के बाद भी उनका रोग दूर नहीं हो रहा है, तो उन्हें भी हनुमान जी की पूजा और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। जो लोग पढ़ाई लिखाई में परेशानी महसूस करते हैं, उन लोगों को मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा पढ़नी चाहिए, क्योंकि इससे बुद्धि, बल और चातुर्यता मिलती है।
नवदुर्गा शक्ति साधना। हमारा जीवन हजारों बाधाओं से घिरा हुआ है, ना चाहते हुए भी दर्शन कर पाएंगे उनका आशीर्वाद। दुर्गा माला। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-2432625।